सन 1678 में इस प्रतिबल और विकृति के संबंध को समझने के लिए साइंटिस्ट हुक ने एक तार के साथ विभिन्न प्रयोग किए। उन्होंने एक तार लिया जिसको एक दृढ़ सतह पर लटका दिया। अब इस तार पर भार को लटकाते गए, यानी इस तार के ऊपर विरूपक बल लगाया गया ताकि इस तार की लंबाई में परिवर्तन किया जा सके। और उन्होंने देखा इस तार में जो विस्तार हो रहा है वो इस तार के भार पर निर्भर कर रहा है। हम जितना ज़्यादा भार लटकाते गए तार में उतना ही विस्तार होता गया, यानी इस तार का एक्सटेंशन निर्भर कर रहा था तार के लोड पर। और इस प्रकार उन्होंने तार का विस्तार और तार पर लगाए गए भार के बीच में एक संबंध स्थापित किया और बाद में उन्होंने पाया कि यह संबंध न केवल लंबाई पर ही लागू हो रहा है बल्कि तार में संपीड़न, उसके ऐंठन और तार के झुकाव पर भी लागू होता है। और इसी आधार पर उन्होंने प्रतिबल और विकृति के बीच में एक संबंध दिया जिसे हम हुक के नियम के नाम से जानते हैं। और हुक के नियम के अनुसार प्रत्यास्था की सीमा के अंतर्गत, बच्चों ये लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हम हुक का नियम याद रख लेते हैं, उसे लिख भी लेते हैं या आम बोलचाल की भाषा में बोल भी देते हैं, लेकिन वहाँ पर इस लाइन का इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये जो सारा एक्सटेंशन था भार के अनुसार वो प्रत्यास्था की सीमा के अंतर्गत ही हो रहा था। मतलब जब हम भार को हटा रहे थे तो तार वापस अपने आकृति आकार को ग्रहण कर रही थी, तभी ये नियम लागू हो सकता है। तो बच्चों हुक के नियम के अनुसार प्रत्यास्था की सीमा के अंतर्गत प्रतिबल विकृति के समानुपाती होता है। तो इस प्रकार हम लिख सकते हैं प्रतिबल समानुपाती है विकृति के, और समानुपाती का चिन्ह हटाते हैं तो हम बराबर का चिन्ह लगाते हैं और एक नियतांक यूज करते हैं। तो यहाँ पर हमने समानुपाती का चिन्ह हटाकर बराबर का चिन्ह लगाया और जो नियतांक इस्तेमाल किया इसे हम ई से दर्शाते हैं। तो इस प्रकार प्रतिबल बराबर ई इंटू विकृति, और इस नियतांक को हम कहते हैं प्रत्यास्था गुणांक, यानी कि मॉडुलस ऑफ ELASTICITY. और यहाँ से हम देखें तो ई यानी कि मॉडुलस ऑफ ELASTICITY प्रत्यास्था गुणांक बराबर होता है प्रतिबल अपॉन विकृति। और बच्चों इस आधार पर यदि हम प्रत्यास्था गुणांक का मात्रक देखें तो प्रतिबल का मात्रक होता है न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर, जबकि विकृति का तो कोई मात्रक ही नहीं होता।
तो यहाँ से हम देखें प्रत्यास्था गुणांक का मात्रक भी वही होगा जो प्रतिबल का मात्रक है, यानी कि न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर और सीजीएस मात्रक में डाइन प्रति सेंटीमीटर स्क्वायर। और इसका विमीय सूत्र देखें तो ये भी प्रतिबल के विमीय सूत्र जैसे ही होगा, यानी कि M L minus one T minus two. और बच्चों, ये क्वेश्चन एग्जाम में तीन नंबर का पूछा जाता है कि हुक का नियम लिखिए और इसके आधार पर यंग प्रत्यास्था गुणांक को परिभाषित कीजिए, या फिर कभी यंग प्रत्यास्था गुणांक का मात्रक या सूत्र लिखने को भी आता है। तो यहाँ से हम देखें यंग प्रत्यास्था गुणांक को यदि परिभाषित किया जाना है तो आप किस प्रकार परिभाषित करेंगे? प्रत्यास्था की सीमा के अंतर्गत किसी भी वस्तु का प्रत्यास्था गुणांक उस वस्तु में उत्पन्न प्रतिबल और विकृति का अनुपात होता है। और बच्चों, हम जानते हैं कि विकृति भी तीन प्रकार की होती है और प्रतिबल भी तीन प्रकार के होते हैं। तो जब हम अनुपात लेंगे तो कौन सी विकृति का किस प्रतिबल के साथ अनुपात लेंगे, इसके आधार पर ही जो प्रत्यास्था गुणांक होते हैं वो भी तीन प्रकार के ही होते हैं। सबसे पहला यंग प्रत्यास्था गुणांक यानी कि यंग्स मॉडुलस ऑफ ELASTICITY, दूसरा है आयतन प्रत्यास्था गुणांक यानी कि बल्क मॉडुलस, और तीसरा है दृढ़ता गुणांक यानी कि मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी। तो बच्चों, सबसे पहले हम तीनों प्रकार के प्रतिबल को लिख लेते हैं। हमारे पास तीन प्रकार के प्रतिबल कौन-कौन से हैं? अनुदैर्ध्य प्रतिबल, दूसरा है अभिलंब प्रतिबल और तीसरा है अपरूपण प्रतिबल। अब तीन प्रकार की विकृति कौन-कौन सी है? सबसे पहले अनुदैर्ध्य विकृति हम पढ़े थे, फिर आयतन विकृति और तीसरा है अपरूपण विकृति। अब इन्हीं का अनुपात अलग-अलग रेशियो को बताता है। जब हम अनुदैर्ध्य प्रतिबल का अनुपात अनुदैर्ध्य विकृति से लेते हैं तो ये यंग प्रत्यास्था गुणांक बन जाता है। जब हम अभिलंब प्रतिबल का अनुपात आयतन विकृति के साथ लेते हैं तो ये आयतन प्रत्यास्था गुणांक बनता है। और जब हम अपरूपण प्रतिबल का अनुपात अपरूपण विकृति से लेते हैं तो ये दृढ़ता गुणांक बन जाता है। तो चलो बच्चों, एक एक करके हम ये तीनों प्रत्यास्था गुणांक के बारे में चर्चा करेंगे। सबसे पहले हम यंग प्रत्यास्था गुणांक लेते हैं। जैसे कि हम जान चुके हैं, यंग प्रत्यास्था गुणांक अनुदैर्ध्य प्रतिबल और अनु-, अनुदैर्ध्य विकृति का अनुपात है और इस अनुपात को हम स्पेशल चिन्ह से दर्शाते हैं, इसे हम गामा से डिनोट करते हैं। और इस प्रत्यास्था गुणांक से संबंधित विविध कॉन्सेप्ट को साइंटिस्ट यंग ने प्रयोग करके अध्ययन किया था, इसलिए इस प्रत्यास्था गुणांक को उनके नाम के आधार पर हम यंग प्रत्यास्था गुणांक कहते हैं। तो अब देखते हैं इसका सूत्र क्या होगा। यंग ने भी एक तार लिया था और इस तार को एक दृढ़ आधार से लटका दिया था। अब इसमें वी रूपक बल लगाने के लिए इन्होंने भी तार पर भार लटकाते गए, जिसके कारण इस तार की लंबाई में वृद्धि हुई। मान लीजिए तार की प्रारंभिक लंबाई हम एल ले रहे हैं और भार के लटकाने पर इस पे लंबाई में जो परिवर्तन हो रहा है इसे हम स्मॉल एल से दर्शा रहे हैं। और ये जो भार लटकाया जा रहा है इसके कारण इस तार में जो प्रत्यानयन बल उत्पन्न हो रहा है इसे हम F से दर्शाएंगे और ये प्रत्यानयन बल V रूपक बल के बराबर ही होगा। अब यहाँ पर ये प्रत्यानयन बल अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर काम करेगा, तो इस तार के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हम A ले रहे हैं। तो हम सूत्र अनुसार जान चुके हैं प्रतिबल क्या होगा और विकृति क्या होगी। तो हम लिखेंगे Y बराबर अनुदैर्ध्य प्रतिबल लिखेंगे, तो ये प्रत्यानयन बल अपॉन एरिया होगा, तो F अपॉन A लिखें। अनुदैर्ध्य विकृति होती है लंबाई में परिवर्तन अपॉन प्रारंभिक लंबाई, तो हम स्मॉल एल अपॉन एल लिखेंगे और इस प्रकार गामा बराबर हो जाएगा F L upon L A. ये फॉर्मूला है यंग प्रत्यास्था गुणांक का। अब बच्चों यंग प्रत्यास्था गुणांक को हम परिभाषित कैसे करेंगे, क्योंकि ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। एग्जाम में पूछा जाता है यंग प्रत्यास्था गुणांक का सूत्र लिखिए, उसे परिभाषित कीजिए, इसका मात्रक लिखिए। तो आप सूत्र देख चुके हैं, अब परिभाषा कैसे लिखेंगे बच्चों। इस प्रकार किसी भी सूत्र के आधार पर यदि हमको परिभाषा लिखना है तो हम सूत्र में ही कुछ परिवर्तन करते हैं और उसके आधार पर इसको परिभाषित कर देते हैं। यहाँ पर हम देखते हैं यदि A बराबर एक हो, मतलब जो तार है उसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल हम एकांक ले रहे हैं, इकाई ले रहे हैं, और L बराबर L हो। L बराबर L का क्या मतलब है? हमने जितनी लंबी तार ली थी विरूपक बल लगाने के बाद उसमें परिवर्तन उतना ही हो गया। इसका मतलब तार की लंबाई अब दुगनी हो गई, पहले जितनी थी उतनी और वृद्धि होगी तो तार की लंबाई दुगनी हो गई। तो यहाँ से अगर ये मान इस समीकरण में रखें तो हमें मिलेगा गामा बराबर F, क्योंकि L बराबर L है और A का मान वन है, तो गामा बराबर F हो गया। इस प्रकार हम यंग प्रत्यास्था गुणांक को इस तरह से परिभाषित कर सकते हैं। किसी भी वस्तु का यंग प्रत्यास्था गुणांक उस वस्तु में उत्पन्न उस प्रत्यानयन बल के मान के बराबर होगा जो एकांक अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल वाले तार की लंबाई में दुगनी वृद्धि करने से उत्पन्न हो रहा हो।
अब बताइए, इस यंग प्रत्यास्था गुणांक का मात्रक क्या होगा? बच्चों, हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं, चाहे वो यंग प्रत्यास्था गुणांक हो, आयतन प्रत्यास्था गुणांक हो या दृढ़ता गुणांक हो, ये तीनों ही प्रत्यास्था गुणांक के ही प्रकार हैं, यानी कि मॉडुलस ऑफ ELASTICITY के ही रूप हैं। तो जो मात्रक मॉडुलस ऑफ ELASTICITY का होगा, यानी कि प्रत्यास्था गुणांक का, वही मात्रक इन तीनों प्रत्यास्था गुणांकों का होगा। इसलिए यंग प्रत्यास्था गुणांक का मात्रक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर होगा और उसका विमीय सूत्र M L minus T minus two होगा। और यदि किसी वस्तु में उत्पन्न विकृति के सापेक्ष यदि उसमें उत्पन्न प्रतिबल का मान अधिक होता है तो उस वस्तु के लिए यंग प्रत्यास्था गुणांक का मान भी अधिक होगा। और इस यंग प्रत्यास्था गुणांक के मान के आधार पर ही हम ये डिसाइड कर सकते हैं कि वस्तु की प्रत्यास्था कितनी होगी। यदि किसी वस्तु के लिए यंग प्रत्यास्था गुणांक का मान अधिक हुआ, इसका मतलब वो वस्तु अधिक प्रत्यास्थ होगी। बच्चों, हम इसको एक एग्जाम्पल द्वारा समझते हैं। यदि हमने अलग-अलग पदार्थ की बॉल्स लिए हैं, यानी बाटियां ली हैं, अब इन बाटियों को हम एक ही हाइट से किसी फर्श में गिराते हैं। बच्चों, जब किसी बॉल को हम फर्श में गिराते हैं तो क्या होता है, फर्श से टकरा कर वो ऊपर की ओर आती है। अब यहाँ पर सारी जो बाटियां हैं वो अलग-अलग पदार्थ की बनी हुई हैं। अब अलग-अलग पदार्थ की बाटियां हैं, मतलब सभी बाटियों का यंग प्रत्यास्था गुणांक अलग-अलग होगा। अब इसको हम एक ही ऊंचाई से एक ही साथ फर्श पर गिराते हैं। फर्श भी समान है, एक ही फर्श पर हम गिरा रहे हैं। क्या इस फर्श से टकराने के बाद सारी गोटियां वापस उछलकर एक ही हाइट पर आएंगे? आप इस एक्टिविटी को अपने घर पे करके देखिएगा। आप ये नोटिस करेंगे कि सारी गोटियां फर्श से टकराने के बाद जब वापस उछलकर ऊपर आती हैं तो सब एक हाइट पे नहीं आती, कोई अधिक ऊपर आती है और कोई नीचे ही रह जाती है, और कुछ ऐसी होगी कि जो फर्श पे ही रह जाती है। इसका कारण क्या है? क्योंकि सभी बाटियों के पदार्थ का यंग प्रत्यास्था गुणांक अलग-अलग है। अब बच्चों, यहाँ पे ये तय है कि जिस पदार्थ का यंग प्रत्यास्था गुणांक अधिक होगा उस पदार्थ की बाटी को यदि हम देखें तो उसकी हाइट फर्श से टकराने के बाद सबसे अधिक होगी और जिसका कम होगा उसकी हाइट कम होगी। तो हाइट देखकर ही आप बता सकते हैं कि कौन सी गोटी का प्रत्यास्था गुणांक अधिक होगा।
एक स्टील के तार की लंबाई एक मीटर तथा त्रिज्या 10 मिलीमीटर है। उस पर 1 into ten to the power five newton का बल उसकी लंबाई के अनुदिश लगाया जाता है। निम्न की गणना कीजिए। पहला प्रतिबल, दूसरा विकृति, तीसरा लंबाई में वृद्धि।
इस प्रश्न में दिया गया है यंग प्रत्यास्था गुणांक गामा बराबर 2.0 point zero into ten to the power eleven newton प्रति मीटर स्क्वायर। आइए देखते हैं इस प्रश्न को कैसे हल करेंगे। इसमें तीन भाग हैं, हम प्रत्येक भाग को एक एक करके हल करेंगे। पहले देखते हैं प्रश्न में क्या-क्या दिया गया है। लंबाई L बराबर एक मीटर है, त्रिज्या 10 मिलीमीटर है, इसे मीटर में चेंज करेंगे तो ये हो जाएगा 10 into ten to the power minus three metre. बल है one into ten to power five newton और गामा बराबर two point zero into ten to the power eleven newton प्रति मीटर स्क्वायर। अब सबसे पहले प्रतिबल ज्ञात करते हैं। प्रतिबल बराबर होता है F अपॉन ए और ए अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है और ये वृत्तीय होगा, इसमें हम पाई आर स्क्वायर लिखेंगे। जगह F upon pi r square, यह मान हम इस फॉर्मूले में रखते हैं तो हमें मिलेगा one into ten power five upon pi की value three point one four, r की वैल्यू रखते हैं ten into ten to the power minus three का होल स्क्वायर और इन सबको सॉल्व करने पर हमें मिलेगा three point one eight into ten to power eight newton प्रति मीटर स्क्वायर। अब हम विकृति कैलकुलेट करते हैं। विकृति को हम यंग प्रत्यास्था गुणांक के सूत्र से कैलकुलेट करेंगे। यंग प्रत्यास्था गुणांक बराबर होता है प्रतिबल अपॉन विकृति। तो विकृति बराबर होगा प्रतिबल अपॉन यंग प्रत्यास्था गुणांक। प्रतिबल का मान है 3.18 point one eight into ten to the power eight upon Young प्रत्यास्था गुणांक है two into ten to the power eleven. अब इसे हल करने पर हमें विकृति का मान प्राप्त होगा 1.59 point five nine into ten to the power minus three. बच्चों, विकृति एक विमाहीन राशि होती है, इसलिए हम यहाँ पर कोई भी मात्रक नहीं लिखेंगे। अब हम लंबाई में वृद्धि निकालेंगे। इसके लिए हम विकृति के फॉर्मूले का इस्तेमाल करेंगे। विकृति बराबर होती है लंबाई में परिवर्तन अपॉन प्रारंभिक लंबाई। तो यहाँ पर लंबाई में वृद्धि यानी कि स्मॉल एल बराबर हो जाएगा कैपिटल एल इंटू विकृति, और प्रारंभिक लंबाई है एक मीटर और विकृति का मान अभी हमने कैलकुलेट किया, ये है one point five nine into ten to power minus three. इसका मतलब लंबाई में वृद्धि होगी 1.59 point five nine into ten to the power minus three metre, जिसे हम 1.59 मिलीमीटर भी लिख सकते हैं। जब किसी वस्तु पर विरूपक बल लगाते हैं तो उसकी विमा में परिवर्तन होता है, इसे हम विकृति कहते हैं।
विरूपक बल यानी डिफॉर्मिंग फोर्स लगाया जाता है तो वस्तु में प्रत्यानयन बल कार्य करता है और जब प्रत्यानयन बल को एकांक क्षेत्रफल के लिए कैलकुलेट किया जाता है तो उसे हम प्रतिबल कहते हैं और यह प्रतिबल विरूपक बल के बराबर होता है किंतु दिशा में विपरीत होता है। और जब प्रतिबल और विकृति के बीच में ग्राफ खींचा जाता है तो इसे हम प्रतिबल विकृति ग्राफ, स्ट्रेस स्ट्रेन ग्राफ कहते हैं। तो अब हम इस स्ट्रेस स्ट्रेन ग्राफ के बारे में अध्ययन करते हैं। अब हम एक स्प्रिंग लेंगे और उस पर भार लटकाकर उसमें उत्पन्न विकृति और उसके कॉरस्पॉन्डिंग प्रतिबल के बीच में ग्राफ बनाते हैं और इन ग्राफ के विभिन्न भागों की चर्चा करते हैं। हम देखते हैं कि जैसे स्प्रिंग पर भार लटकाया जाता है, स्प्रिंग की विमा में परिवर्तन हो जाता है, स्प्रिंग की लंबाई बढ़ जाती है। हम इस लंबाई को नोट करेंगे और इस स्प्रिंग पर भार लटकाने के साथ-साथ प्रतिबल भी कार्य करेगा और इस प्रतिबल का मान इस भार के बराबर ही होगा। तो हम इन दोनों को नोट करते जाएँगे और इसकी सहायता से प्रतिबल और विकृति के बीच में ग्राफ बनाएँगे तथा इन ग्राफ के विभिन्न भागों की चर्चा करेंगे। इस ग्राफ में जैसे हमको नजर आ रहा है, ग्राफ का ओ ए भाग सरल रेखा होता है और हुक के नियम के अनुसार प्रत्यास्था की सीमा के अंतर्गत प्रतिबल विकृति के समानुपाती होता है, यानी stress is directly proportional to strain, और इसीलिए बिंदु ए को अनुक्रमानुपाती सीमा कहते हैं, यानी कि प्रोपोर्शनैलिटी लिमिट। बिंदु ए के आगे बिंदु बी तक तार में प्रत्यास्था का गुण तो होता है, किंतु प्रतिबल विकृति के अनुक्रमानुपाती नहीं होता। और ग्राफ के ओबी भाग को प्रत्यास्थ क्षेत्र यानी इलास्टिक रेंज कहते हैं। यदि ओ और बी के बीच में कहीं भी भार को हटा लिया जाए तो उस स्थिति में स्प्रिंग अपनी पूर्व अवस्था को वापस प्राप्त कर लेता है। यदि ग्राफ से समझे तो तार बी ए ओ पथ द्वारा अपनी मूल लंबाई को प्राप्त कर लेता है। इसलिए बिंदु बी को प्रत्यास्थ सीमा या इलास्टिक लिमिट के नाम से जानते हैं। स्पष्ट है कि ओ और बी के बीच इस स्प्रिंग का पदार्थ प्रत्यास्थ आचरण प्रदर्शित करता है। बिंदु बी के आगे तार में स्थायी विरूपण होने लगता है, अतः बिंदु बी को पराभव बिंदु
यानी कि यील्ड पॉइंट भी कहते हैं। बिंदु बी के संगत प्रतिबल को पराभव सामर्थ्य कहते हैं, यानी कि यील्ड स्ट्रेंथ। बिंदु बी के आगे यदि हम स्प्रिंग पर भार लटकाएँ तो भार हटाने पर स्प्रिंग अपनी पूर्वावस्था में नहीं आता। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि बी और डी के बीच विरूपण स्थायी हो जाता है और इस विरूपण को प्लास्टिक विरूपण कहते हैं। बिंदु बी के आगे बी और डी के बीच मान लीजिए एक बिंदु सी लेते हैं। इस पर स्प्रिंग पर लटकाए गए भार को और बढ़ाने पर तार में प्रत्यास्था का गुण समाप्त हो जाता है। अतः भार को हटाने पर स्प्रिंग वापस अपनी पूर्वावस्था में नहीं आता और उसमें उत्पन्न विकृति स्थायी हो जाती है। और यदि हम ग्राफ से समझें तो भार को हटाने पर तार सी बी ए ओ पथ का अनुसरण नहीं करता, बल्कि सी ओ डैश पथ का अनुसरण करता है। स्पष्ट है कि प्रतिबल शून्य होने पर भी तार के पदार्थ में स्थायी विकृति ओ ओ डैश उत्पन्न हो जाती है और ओ ओ डैश को स्थायी विरूपण कहते हैं। बिंदु डी के संगत प्रतिबल को चरम तनन सामर्थ्य तथा बिंदु डी को चरम सामर्थ्य बिंदु कहते हैं। इस बिंदु के आगे आरोपित भार को कम करने पर भी अतिरिक्त विकृति उत्पन्न हो जाती है और बिंदु ई पर तार टूट जाता है। बिंदु ई को भंजन बिंदु या त्रोटन बिंदु, जिसे इंग्लिश में फ्रैक्चर पॉइंट कहते हैं, और इसके संगत प्रतिबल को भंजन प्रतिबल या त्रोटन प्रतिबल कहते हैं। अब हम प्रतिबल विकृति ग्राफ के आधार पर पदार्थों के वर्गीकरण को समझते हैं। जब चरम सामर्थ्य बिंदु और त्रोटन बिंदु के बीच दूरी बहुत कम होती है तो ऐसे पदार्थों को हम भंगुर पदार्थ यानी कि ब्रिटल मटेरियल्स कहते हैं। इनका प्लास्टिक क्षेत्र छोटा होता है, जैसे ग्लास, स्लेट, एंटीमनी, बिस्मथ। जब चरम सामर्थ्य बिंदु और त्रोटन बिंदु के बीच दूरी अधिक होती है तो ऐसे पदार्थ को हम तान्य पदार्थ डक्टाइल मटेरियल्स कहते हैं। इन पदार्थ के लिए प्लास्टिक क्षेत्र विस्तृत यानी कि लार्ज होता है, जैसे एल्यूमिनियम, कॉपर, स्टील। जब चरम सामर्थ्य बिंदु और त्रोटन बिंदु अत्यधिक निकट होते हैं तो ऐसे पदार्थ को हम प्रत्यस्थलक यानी कि इलास्टोमर्स कहते हैं। इलास्टोमर्स ऐसे पदार्थ को कहते हैं जो मूल लंबाई से कई गुना तक खींचे जा सकते हैं। इन पदार्थों में उत्पन्न विकृति प्रतिबल की तुलना में अत्यधिक होती है। यह ग्राफ प्रत्यास्थ मटेरियल्स का है।
रबर, महाधमनी के प्रत्यास्थ ऊतक आदि प्रत्यास्थलक के उदाहरण हैं। और ग्राफ से यह स्पष्ट है कि इसका कोई सुस्पष्ट प्लास्टिक क्षेत्र नहीं होता। इस चित्र में दो पदार्थों ए और बी के लिए प्रतिबल विकृति ग्राफ प्रदर्शित किए गए हैं। ग्राफ एक ही पैमाने पर बने हैं। अब इस ग्राफ के आधार पर कुछ प्रश्नों के आंसर दीजिए। पहला, किस पदार्थ का यंग मापांक अधिक है? तो बच्चों, इस ग्राफ से हम स्टडी करते हैं। पदार्थ ए का यंग मापांक अधिक है क्योंकि समान विकृति उत्पन्न करने के लिए पदार्थ ए के लिए प्रतिबल अधिक है। अगला प्रश्न, कौन सा पदार्थ अधिक तन्य है? पदार्थ ए पदार्थ बी से अधिक तन्य है क्योंकि ए का प्लास्टिक क्षेत्र बी के प्लास्टिक क्षेत्र से अधिक है। कौन सा पदार्थ अधिक भंगुर है? चित्र अनुसार हम देखें, पदार्थ बी अधिक भंगुर है क्योंकि इसका प्लास्टिक क्षेत्र बहुत ही कम है। कौन सा पदार्थ अधिक मजबूत है? पदार्थ ए अधिक मजबूत है क्योंकि पदार्थ ए के लिए त्रोटन बिंदु के संगत प्रतिबल पदार्थ बी की तुलना में अधिक है।
अब चलो बच्चों, हम बल्क मॉडुलस यानी कि आयतन प्रत्यास्था गुणांक के बारे में चर्चा करते हैं। जैसे कि हमने पहले भी बताया कि ये जो बल्क मॉडुलस है ये अनुपात होता है अभिलंब प्रतिबल और आयतन विकृति का, और इसे हम कैपिटल लेटर के से दर्शाते हैं। इसे हम बल्क मॉडुलस कहते हैं। अब इसका फॉर्मूला ज्ञात करने के लिए हमें आयतन में परिवर्तन करके देखना होगा। तो हम गैस के आयतन में परिवर्तन करके उस गैस के लिए आयतन प्रत्यास्था गुणांक ज्ञात करेंगे। अब बच्चों, इसके लिए हम एक सिलेंडर और पिस्टन वाली व्यवस्था लेते हैं क्योंकि हमको उस गैस के आयतन को कम करना है। तो कम करने के लिए वहां पर दाब बढ़ाना होगा क्योंकि किसी भी गैस को निश्चित रूप से अध्ययन करने के लिए हम तीन पैरामीटर का इस्तेमाल करते हैं, ताप, दाब और आयतन। तो यहाँ पर आयतन का संबंध उसके दाब के साथ होता है। हम जानते हैं बॉयल के नियम के अनुसार यदि दाब बढ़ाया जाए तो आयतन में कमी आ जाती है। तो इस प्रकार हम यहाँ पर गैस ले रहे हैं जिसको इस सिलेंडर में भर कर रखे हैं और ये मान के चल रहे हैं कि जो पिस्टन हमने लिया है वो बिल्कुल एयर टाइट है, मतलब उसमें से हवा नहीं निकलेगी। साथ ही ये पिस्टन घर्षण रहित है, मतलब घर्षण कर जब पिस्टन को हम ऊपर और नीचे की ओर करेंगे तो इसमें बेलन की दीवारों के साथ कोई भी घर्षण नहीं होगा, क्योंकि यदि घर्षण होता है तो वहाँ पर ऊष्मीय ऊर्जा उत्पन्न हो जाती है और इस गैस का ताप बढ़ जाएगा। इसलिए हम यहाँ पर ये मान के चल रहे हैं कि पिस्टन घर्षण रहित है और ये जो बेलन और पिस्टन का सिस्टम है ये बिल्कुल एयर टाइट है। अब मान लेते हैं इस बेलन के अंदर जो गैस भरी है उसका आयतन V है और इसका दाब P है। अब जैसे ही इस पिस्टन को हम दबाते हैं तो इस सिलेंडर के अंदर जो गैस भरी है उसके दाब में वृद्धि हो जाएगी और ये पिस्टन जब नीचे की ओर आएगा तो इस बेलन के अंदर जो गैस है उसके आयतन में कमी आ जाएगी। अब यहाँ पर हम जो बल लगा रहे हैं वो इस, अ, पिस्टन के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल लंबवत लगा रहे हैं और इसीलिए यहाँ पर जो प्रतिबल उत्पन्न होगा वो अभिलंब प्रतिबल होगा और ये अभिलंब प्रतिबल का मान दाब में परिवर्तन के बराबर होगा। जैसे कि हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं कि प्रतिबल और दाब का मात्रक एक ही होता है, फोर्स अपॉन एरिया। बस फर्क ये है कि दाब बाह्य बल होता है, जबकि प्रतिबल की बात करें तो ये आंतरिक प्रत्यानयन बल प्रति एकांक क्षेत्रफल में मापन किया जाता है। तो यहाँ पर हम अभिलंब प्रतिबल निकालने के लिए इस दाब में परिवर्तन को ही कैलकुलेट करेंगे। तो जब हमने दाब बढ़ाया तो दाब हो जाएगा P plus delta P। जो दाब में चेंज किए हम लोग, मान लीजिए स्मॉल चेंज मतलब दाब को हमने थोड़ा ही बढ़ाया तो इसे हम डेल्टा P से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। आप चाहे तो स्मॉल लेटर P से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जैसे कि हमने अनुदैर्ध्य विकृति के समय स्मॉल एल और कैपिटल एल का इस्तेमाल किया था। लेकिन यहाँ पर बहुत सारे टर्म्स अभी आने वाले हैं और आप स्मॉल लेटर कैपिटल लेटर लिखने में हो सकता है मिस्टेक कर जाएँ, क्योंकि कैपिटल लेटर पी और स्मॉल लेटर पी लगभग एक जैसे ही दिखता है, इसलिए यहाँ पर हमने डेल्टा रिप्रेजेंट किया है। और लंबाई वाले में हम लोग स्मॉल एल और कैपिटल एल यूज़ किए थे तो ये दोनों ही नोटेशंस अलग-अलग ही दिखते हैं, तो वहाँ मिस्टेक होने के चांसेस नहीं थे। पर फिर भी मैंने आपको बोला था जो चाहे तो आप स्मॉल एल के जगह डेल्टा एल भी लिख सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ पर जो दाब में परिवर्तन हो रहा है उसको डेल्टा पी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और यह दाब में वृद्धि अभिलंब प्रतिबल के बराबर होगा, तो अभिलंब प्रतिबल बराबर डेल्टा पी लिखेंगे। अब मान लीजिए इस दाब के कारण आयतन में कमी आ गई और इस आयतन में कमी को हम डेल्टा we से दर्शा रहे हैं। तो जो आयतन विकृति होती है उसके सूत्र अनुसार हम लिखते हैं आयतन में परिवर्तन अपॉन प्रारंभिक आयतन, तो हम लिखेंगे डेल्टा वी माइनस वी. पर यहाँ आयतन में कमी आ रही है और दाब के साथ इसकी तुलना करें तो दाब बढ़ रहा है और आयतन में कमी आ रही है। इस अंतर को दर्शाने के लिए हम यहाँ पर माइनस चिन्ह का इस्तेमाल करेंगे। तो बच्चों माइनस चिन्ह केवल इसी बात का द्योतक है कि दाब बढ़ाया जा रहा है तो आयतन में कमी आ रही है। तो इस प्रकार यदि आयतन गुणांक के लिए सूत्र देखें तो ये होगा K बराबर अभिलंब प्रतिबल यानी कि डेल्टा P अपॉन आयतन विकृति यानी कि minus delta V upon V। तो इस प्रकार K बराबर हो जाएगा minus delta P into V upon delta V। बच्चों, इस सूत्र के आधार पर आयतन गुणांक का मात्रक क्या होगा? तो बच्चों, मैं आपको पहले ही बता चुकी हूँ कि सूत्र चाहे जो भी हो, इस सूत्र के आधार पर आप सोचेंगे कि हम आयतन गुणांक का मात्रक निकालें या फिर आ, जैसे कि हम पहले भी निकाल रहे थे यंग्स मॉडुलस का मात्रक, आगे हम दृढ़ता गुणांक के लिए भी मात्रक निकालेंगे। तो चाहे जो भी फॉर्मूला आए, ये तीनों ही मॉडुलस ऑफ ELASTICITY हैं, यानी कि प्रत्यास्था गुणांक ही हैं। तो इन सभी के मात्रक एक ही होंगे। तो सूत्र देखकर आप कंफ्यूज नहीं होगा। यहाँ पर इसका मात्रक न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर ही होगा और इसका dimensional formula M L minus one T minus two ही होगा। ये द्रव तीन प्रकार के होते हैं, ठोस, द्रव और गैस। इन तीनों में परमाणुओं की स्थिति अलग-अलग होती है। हमने देखा कि गैस में परमाणु बहुत दूर-दूर होते हैं और इनके बीच में आकर्षण बल भी नगण्य ही होता है, लगभग हम शून्य मान के ही चलते हैं। लेकिन जब लिक्विड की बात करें तो अणु थोड़े पास होते हैं, इनमें आकर्षण बल होता है। जब हम ठोस की बात करें तो परमाणु और पास-पास होते हैं, बहुत ही क्लोजली पैक्ड होते हैं, तो इनके बीच में आकर्षण बल का मान भी बहुत अधिक होता है। और साथ ही हम देखें तो ये साम्य अवस्था में होते हैं, इनके बीच मूवमेंट के लिए जगह ही नहीं होती। तो यदि हमें गैस के अणुओं को पास-पास लाना है तो कम दाब की आवश्यकता होगी। वहीं उसकी तुलना में यदि द्रव के अणुओं को पास-पास लाना है तो उससे अधिक बल की आवश्यकता होगी। जबकि ठोस के अणुओं को और पास लाना है तो अधिक दाब की आवश्यकता होगी, क्योंकि उनके बीच में मूवमेंट के लिए जगह ही नहीं है और और पास करना है तो और दाब की आवश्यकता होगी। तो इसके आधार पर ये तीनों पदार्थों के आयतन प्रत्यास्था गुणांक भी अलग-अलग होते हैं। यदि हम कंपेयर करें तो ठोस का आयतन प्रत्यास्था गुणांक अधिक होता है द्रव की तुलना में और द्रव का आयतन प्रत्यास्था गुणांक अधिक होता है गैस की तुलना में। और इस प्रकार हम तीनों पदार्थों के लिए आयतन प्रत्यास्था गुणांक को घटते क्रम में ठोस से लेकर गैस तक अरेंज कर सकते हैं।
अब बच्चों, आयतन प्रत्यास्था गुणांक के आधार पर अब हम अगला टॉपिक समझते हैं, जिसे हम कंप्रेसिबिलिटी या संपीड्यता के नाम से जानते हैं। ये आयतन प्रत्यास्था गुणांक का व्युत्क्रम होता है प्रत्यास्था की सीमा के अंतर्गत। इसे हम दर्शाते हैं अंग्रेजी अल्फाबेट के कैपिटल लेटर बी से। तो बी बराबर होता है वन अपॉन के, यानी कि संपीड्यता कंप्रेसिबिलिटी बराबर होती है वन अपॉन आयतन प्रत्यास्था गुणांक के। और अभी हमने आयतन प्रत्यास्था गुणांक का फॉर्मूला ज्ञात किया, तो हम लिख सकते हैं बी बराबर one upon minus delta P into V upon delta V. और इस फॉर्मूले को हम सरल करके लिख सकते हैं बी बराबर minus delta V upon delta P into V. तो इस प्रकार हमने कंप्रेसिबिलिटी का सूत्र तो निकाल लिया, पर वास्तव में कंप्रेसिबिलिटी होती क्या है? यदि हम डेल्टा पी बराबर वन लें, यानी कि जो दाब में वृद्धि हो रही है या परिवर्तन हो रहा है, उसको हम इकाई लेते हैं, और साथ ही हम गैस का प्रारंभिक आयतन को भी इकाई ले रहे हैं, तो उस कंडीशन में B बराबर माइनस डेल्टा वी होगा। माइनस डेल्टा वी क्या है? आयतन में कमी। तो इस प्रकार हम कंप्रेसिबिलिटी यानी संपीड्यता को इस प्रकार परिभाषित कर सकते हैं कि इकाई आयतन के पदार्थ में यदि इकाई दाब की वृद्धि की जाए तो उस समय उसके आयतन में जो कमी आती है वो पदार्थ की कंप्रेसिबिलिटी यानी कि संपीड्यता के बराबर होती है। अब बच्चों, आप मुझे इस सूत्र के आधार पर कंप्रेसिबिलिटी का मात्रक एवं विमीय सूत्र बताइए। जैसे कि हमने जाना कि संपीड्यता आयतन गुणांक का व्युत्क्रम है और आयतन गुणांक का मात्रक क्या था? न्यूटन प्रति मीटर स्क्वायर। तो इसका उल्टा करेंगे तो कंप्रेसिबिलिटी का मात्रक होगा मीटर स्क्वायर प्रति न्यूटन। और आयतन गुणांक का विमीय सूत्र था M L minus one T minus two. तो अब इसका उल्टा लिखेंगे हम कंप्रेसिबिलिटी का विमीय सूत्र लिखने के लिए, तो ये हो जाएगा M minus one L T square. तो बच्चों, इस कॉन्सेप्ट को समझने के बाद इस पर आधारित एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन बनाते हैं।
निम्न आंकड़ों से जल के आयतन प्रत्यास्था गुणांक की गणना कीजिए। इस प्रश्न में दिया गया है प्रारंभिक आयतन 100 लीटर, दाब में वृद्धि 100 वायुमंडलीय दाब, अंतिम आयतन 100.5 लीटर।
और हम जानते हैं बच्चों, एक वायुमंडलीय दाब बराबर होता है 1.013 into ten to the power five pascal. और इन दिए गए आंकड़ों की सहायता से हम जल के लिए आयतन प्रत्यास्था गुणांक की गणना करेंगे। सबसे पहले इन आंकड़ों को हम स्टैंडर्ड रूप में लिखेंगे। V बराबर 100 लीटर है। हमें आयतन को घन मीटर के रूप में चेंज करना है, तो हम गुणा करेंगे 10 to the power minus three से, या यूँ कहें 100 को भाग देंगे हजार से, तो ये हो जाएगा 100 into ten to power minus three metre cube. अब आयतन में परिवर्तन ज्ञात करने के लिए हम अंतिम आयतन में से प्रारंभिक आयतन को घटा देंगे, तो ये हो जाएगा 100.5 माइनस हंड्रेड इक्वल टू 0.5 लीटर। और इसे मीटर क्यूब में कन्वर्ट करने के लिए हम हजार से भाग दे देंगे, तो ये हो जाएगा 0.5 point five into ten to power minus three metre cube. वायुमंडलीय दाब है 100 वायुमंडलीय दाब, इसे हम पास्कल में कन्वर्ट करेंगे तो 100 को गुणा करेंगे 1.013 into ten to the power five से, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा पास्कल में। अब आयतन प्रत्यास्था गुणांक यानी बल्क मॉडुलस का फॉर्मूला होता है K बराबर P into V upon V, जहां पर P दाब है, V आरंभिक आयतन और स्मॉल v आयतन में परिवर्तन होता है। तो इस समीकरण में सारे मान रखकर इसे हल करने पर हमें मिलेगा आयतन प्रत्यास्था गुणांक बराबर 2.026 into ten to power nine newton प्रति मीटर स्क्वायर।